कोरोना महामारी से विश्व के अधिकांश देश प्रभावित। छत्तीसगढ़ के सत्रह जिलों में प्रशासन ने पूर्ण लॉकडाउन का आदेश जारी किया। और दंतेवाड़ा जिले में हुई मुठभेड़ में एक इनामी माओवादी मारा गया। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं गोपा सान्याल। अब समाचार विस्तार से। कल से देश भर में शुरू हुए टीका उत्सव के पहले दिन कल सत्ताईस लाख उनहत्तर हजार से अधिक लोगों को कोविड से बचाव के टीके लगाए गए। इनमें से पच्चीस लाख सैंतालीस हजार व्यक्तियों को टीके की पहली डोज, जबकि दो लाख बाईस हजार से अधिक लोगों को टीके की दूसरी मात्रा दी गई। यह टीका उत्सव कल महात्मा ज्योतिबा फूले की जयंती से शुरू हुआ है, जो कि चौदह अप्रैल को बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती तक जारी रहेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस अभियान को कोरोना के खिलाफ दूसरे महासंग्राम की संज्ञा दी है। उन्होंने चार सिद्धांतों का पालन करने की अपील की।
साथियों, वैक्सीन को लेकर राज्य सरकारों की सलाह, सुझाव और सहमति ने से ही देशव्यापी रणनीति बनी है। मेरा आप सभी से आग्रह होगा कि हाई फोकस डिस्ट्रिक्शन जो है उनमें 45 साल के ऊपर शत प्रतिशत वैक्सीन के लिए लगातार प्रयास कीजिए। एक बार एक तो अचीव करके देखिए। मैं एक सुझाव देता हूं, क्योंकि ये कभी-कभी वातावरण बदलने के लिए चीजें बहुत काम आती हैं। 11 अप्रैल ज्योतिबा फुले जी की जन्म जयंती है और 14 अप्रैल बाबा साहब आंबेडकर जी की जन्म जयंती है। क्या हम 11 अप्रैल से 14 अप्रैल पूरे अपने राज्य में टीका उत्सव मना सकते हैं? एक पूरा वातावरण क्रिएट कर सकते हैं टीका उत्सव का। एक विशेष अभियान चलाकर हम ज्यादा से ज्यादा एलिजिबल लोगों को वैक्सीनेट करें, जीरो वेस्टेज तय करें हम कि इन चार दिन जो है टीका उत्सव में जीरो वेस्टेज होगा। वो भी हमारी वैक्सीनेशन कैपेसिटी को बढ़ा देगा। हमारी वैक्सीनेशन कैपेसिटी का अल्टीमेटम, ऑप्टिमम, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ये हम लोग करें। और इसके लिए अब हमें यदि वैक्सीनेशन केंद्रों की संख्या बढ़ानी है तो उसको भी बढ़ाएं।
पहले एक बार देखें कि हम 11 से 14 अप्रैल किस प्रकार से चीजों को मोबिलाइज कर सकते हैं। एक अचीवमेंट का सेटिस्फैक्शन मिलेगा, वातावरण बदलने में बहुत काम आएगा। और मैं भारत सरकार को भी मैंने कहा हुआ है कि जितनी मात्रा में हम वैक्सीनेशन पहुंचा सकते हैं पहुंचाने का प्रयास करें। हमारा प्रयास यही होना चाहिए कि इस टीका उत्सव में हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीनेट करें और वो भी एलिजिबल वर्ग को।
केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने प्रत्येक व्यक्ति से प्रधानमंत्री के आह्वान पर 14 अप्रैल तक आयोजित किए जा रहे टीका उत्सव में बढ़ चढ़कर भाग लेने की अपील की है। श्री जावड़ेकर ने लोगों से कोविड के खिलाफ देश की मुहिम का एक हिस्सा बनकर अपनी और परिजनों की सुरक्षा सुनिश्चित करने को कहा है। इस बीच केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ सरकार को पत्र लिखा है। पत्र में राज्यों को कोरोना की जांच और नियंत्रण, कार्रवाई, अस्पतालों के बुनियादी ढांचे और टीकाकरण संबंधी केंद्रीय दलों की रिपोर्ट के बारे में सुधारात्मक उपाय करने को कहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने कहा है कि रायपुर और जशपुर में नियंत्रण क्षेत्रों के आसपास पूरी सावधानी नहीं बरती जा रही है। उन्होंने कोरबा, दुर्ग और बालोद जिले में आरटीपीसीआर जांच सुविधा में कमी होने से जांच के बाद उपचार मिलने के समय में देरी होने की बात कही है। उन्होंने कहा कि बालोद, रायपुर, दुर्ग और महासमुंद जिले में रोगियों के अस्पताल में भर्ती होने की दर अधिक है। श्री भूषण ने बताया कि जिला प्रशासन को बढ़ते मामलों के कारण उत्पन्न मांग को पूरा करने के लिए अस्पतालों के बुनियादी ढांचे और अन्य जरूरी इंतजामों में तेजी लानी होगी। छत्तीसगढ़ में अब तक 45 वर्ष से अधिक उम्र के तैंतीस लाख बावन हजार से अधिक लोगों को कोरोना से बचाव का पहला टीका लगाया जा चुका है। इनमें से चौरासी हजार से अधिक लोगों ने टीके की दूसरी खुराक भी ले ली है। प्रदेश भर में इस आयु वर्ग के करीब अट्ठावन लाख छियासठ हजार लोगों के टीकाकरण का लक्ष्य है। इस लक्ष्य के सत्तावन प्रतिशत लोगों को पहला डोज दिया जा चुका है। स्वास्थ्य कर्मियों, फ्रंटलाइन वर्कर्स और 45 वर्ष से अधिक उम्र के नागरिकों को मिलाकर प्रदेश में अब तक कोरोना के टीके का तिरालीस लाख से अधिक डोज दिया जा चुका है। इस बीच प्रदेश में कल 10,500 से अधिक कोरोना संक्रमण के नए मामले सामने आए हैं। प्रदेश में अब तक चार लाख तिरालीस हजार से अधिक कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं। इनमें से करीब तीन लाख अड़तालीस हजार मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। वर्तमान में प्रदेश में नब्बे हजार से अधिक कोरोना संक्रमित मरीजों का विभिन्न अस्पतालों और होम आइसोलेशन में इलाज चल रहा है। वहीं प्रदेश में कल बयासी लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत भी हुई है।
कोरोना महामारी से विश्व के सभी देश बुरी तरह प्रभावित हैं। विश्व के अधिकांश देशों में कोरोना के मामले निरंतर बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में कई देश कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए कड़े कदम उठा रहे हैं। पेश है एक रिपोर्ट।
मामले निरंतर बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में कई देश अब कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए कड़े कदम उठा रहे हैं। कोलंबिया की राजधानी बोगोटा में कोरोना वायरस की तीसरी लहर को रोकने के लिए शनिवार को तीन दिनों के लॉकडाउन सहित नए नियमों को लागू किया गया। इन अतिरिक्त प्रतिबंध को लगाने का निर्णय कोरोना के पॉजिटिव मामलों की संख्या में हुई बढ़ोतरी और अस्पताल में आईसीयू की बढ़ती मांग के कारण लिया गया है। एक अन्य दक्षिण अमेरिकी देश अर्जेंटीना ने भी कोरोना महामारी से निपटने के लिए शनिवार को कड़े कदम उठाए हैं। अर्जेंटीना में होटल और मनोरंजन से जुड़े व्यवसाय पर पाबंदियाँ लगा दी गई हैं। साथ ही साथ गैर ज़रूरी श्रमिकों को सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करने से भी रोक दिया गया है। अर्जेंटीना में पिछले सप्ताह आधी रात से सुबह छह बजे तक का नाइट कर्फ्यू लगाए जाने का निर्णय किया गया था। दक्षिण एशियाई देश बांग्लादेश में लॉकडाउन के पहले चरण को 13 अप्रैल तक बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। देश भर में 5 अप्रैल से हफ़्ते भर का लॉकडाउन लगाया गया था। ये कदम ऐसे समय में आया है जब देश पहले से ही कड़े लॉकडाउन की तैयारी कर रहा है, जो 14 अप्रैल से एक सप्ताह के लिए शुरू होना है। एक अन्य एशियाई देश ईरान ने कोरोना वायरस महामारी की चौथी लहर के प्रसार को रोकने के लिए शनिवार को देश के अधिकांश हिस्सों में 10 दिनों का लॉकडाउन लगाने का निर्णय लिया है। 14 अप्रैल से शुरू होने वाले पवित्र रमज़ान महीने के दौरान व्यवसाय, स्कूल, थिएटर और खेल सुविधाओं को बंद करने और सभाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। कोरोना महामारी के खिलाफ चल रहे संघर्ष ने दुनिया भर में स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे पर दबाव बनाया हुआ है। इक्वाडोर की राजधानी क्विटो के एक अस्पताल में कोविड मरीज़ की संख्या में हो रही लगातार वृद्धि से काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अस्पताल में नए क्षेत्रों को अधिक रोगियों के इलाज के लिए बनाया गया है। साथ ही साथ पार्किंग स्थल में सैन्य टेंट लगाए गए हैं।
इधर छत्तीसगढ़ के 17 जिलों में जिला प्रशासन ने पूर्ण लॉकडाउन करने के आदेश जारी कर दिए हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए राज्य आपदा सहायता कोष से 50 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। कोरोना के लगातार बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर कोरबा जिले में भी आज से संपूर्ण लॉकडाउन लागू कर दिया गया है। दोपहर तीन बजे से घोषित यह लॉकडाउन 22 अप्रैल की रात 12 बजे तक लागू रहेगा। इस संबंध में कलेक्टर किरण कौशल ने कहा कि पूरे जिले को कंटेनमेंट जोन घोषित कर लोगों की आवाजाही पर पूरी तरह पाबंदी लगा दी गई है। उन्होंने बताया कि नवरात्र के दौरान देवी मंदिरों में दर्शन प्रतिबंधित रहेगा।
के दर्शन सब प्रतिबंधित रहेंगे। जोत जलाए जाएँगे किंतु उसका दर्शन प्रतिबंधित रहेगा। हम लोगों ने मंदिर समितियों से से अभी चर्चा की है और उनसे अनुरोध किया है कि वे यूट्यूब के माध्यम से ऑनलाइन दर्शन की व्यवस्था लोगों के लिए करें।
इधर गरियाबंद जिले में भी कल से 23 अप्रैल तक संपूर्ण लॉकडाउन लागू रहेगा। कलेक्टर नीलेश क्षीरसागर ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान जिले की संपूर्ण सीमाएं सील रहेंगी। धार्मिक स्थल, बैंक और पर्यटन स्थल सहित सभी गतिविधियां बंद रहेंगी। साथ ही शराब दुकानें भी पूर्णतः बंद रहेंगी। वहीं मेडिकल और आपातकालीन सेवाओं को छूट दी गई है। वहीं राज्य सरकार ने प्रदेश में विमान के साथ साथ अब रेल से आने वाले यात्रियों के लिए कोरोना जांच संबंधी दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रखेंगे। फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का।
वैश्विक महामारी कोविड 19 जिसका कहर संपूर्ण मानव जाति को अपनी आगोश में ले चुका है। टीका या दवाई उपलब्ध होने तक महामारी के खिलाफ मानवता की जंग जारी है। अब जब अनलॉक फाइव के तहत लगभग सारा देश खुल गया है, तब और भी आवश्यक है कि हम सतर्क रहें। ऐसे में सबसे जरूरी है समझदारी और बचाव।
ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका दूरदर्शन समाचार में। दुर्ग जिला पुलिस ने कोरोना महामारी के दौरान संक्रमित होने वाले पुलिस और उनके परिवार की मदद के लिए हेल्प डेस्क की शुरुआत की है। इस सेवा के माध्यम से अब तक 500 से अधिक पुलिस कर्मियों और उनके परिवार की मदद की जा चुकी है। पुलिस हेल्प डेस्क के नोडल अधिकारी अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक संजय कुमार ध्रुव ने दूरदर्शन समाचार से बातचीत में बताया कि आपातकालीन स्थिति में एम्बुलेंस की सेवा उपलब्ध कराना, जवानों की कोरोना जांच और उनका टीकाकरण भी हेल्प डेस्क के माध्यम से कराया जा रहा है।
गई है दुर्ग पुलिस के जवानों, कर्मचारियों, अधिकारियों और एवं उनके परिवारजनों को help desk, corona help desk के माध्यम से एक प्रकार की सुविधा एक एकल खिड़की के माध्यम से प्रदाय की जा रही है। इसमें हमारे द्वारा विभिन्न प्रकार की सुविधाएं हैं जो पुलिसकर्मी हैं, उनके परिवारजन हैं, उनको की जा रही है। पहला, लोगों की टेस्टिंग कराना और पुलिस परिवारों को एवं पुलिस वालों की टेस्टिंग कराना, पुलिस जन एवं उनके परिवारजन का वैक्सीनेशन भी कराना, साथ में ऐसे लोग जो आइसोलेटेड है घर में, पुलिसकर्मी और उनके परिवार, उनको होम डिलीवरी के माध्यम से दवाई और राशन उपलब्ध कराना, एम्बुलेंस की सुविधा प्रदान करना, दवाइयाँ उपलब्ध कराना और साथ में ऐसे संक्रमित पुलिसकर्मी या उनके परिवारजन जिनको हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत है या जो इधर उधर घूम रहे हैं या जिनको पता नहीं किस हॉस्पिटल में उनको एडमिट कराना है, वो एडमिशन की सुविधा भी यहाँ से हेल्प डेस्क के माध्यम से दी जा रही है। कुल मिलाकर दुर्ग जिले के समस्त पुलिस अधिकारी, कर्मचारी, उनके परिवारजन को ये इवन हमारे द्वारा जो रिटायर्ड पुलिसकर्मी हैं, उनके परिवारजन हैं, उनको भी तमाम प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध कराए जाने की कवायद की जा रही है।
उन्होंने बताया कि कोई भी पुलिस अधिकारी या कर्मी हेल्पलाइन नंबर पर फोन करके या व्हाट्सएप पर मैसेज करके इस सुविधा का लाभ उठा सकता है। दंतेवाड़ा जिले में माओवादियों के साथ हुई मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने एक इनामी माओवादी को मार गिराने में सफलता हासिल की है। जिले के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अभिषेक पल्लव ने बताया कि कटे कल्याण थाना क्षेत्र के गीदम और जंगम पाल के जंगलों में माओवादियों के छिपे होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद डीआरजी की टीम तलाशी अभियान के लिए रवाना की गई। मौके पर पहुँचने पर माओवादियों ने अचानक गोलीबारी शुरू कर दी, जिसके बाद जवानों ने भी जवाबी फायरिंग की। इस मुठभेड़ में एक लाख रुपए का इनामी माओवादी वेट्टी हुंगा मारा गया।
पिन पॉइंट सूचना मिली ग्रामीणों की मदद से कि एटेपाल और बड़े गुडरा के बीच में 15 से 20 माओवादी, जिसमें 8 से 10 वर्दीधारी, बंदूकधारी, राइफलधारी नक्सली हैं। डीआरजी को लॉन्च किया गया, घेराबंदी की गई, लेकिन जंगल का फ़ायदा उठा के करीब आधे घंटे से फायरिंग चली। छः से साढ़े छः बजे के बीच में नक्सली भागने में सफल रहे। लगातार उनको हम फॉलो कर रहे थे। फिर हमें सूचना मिली कि करीब 12 बजे ये लोग दादम और जंगमपाल के बीच में उस पार्टी को दोबारा घेराबंदी किया गया। आ, करीब 15 मिनट फायरिंग चली, ताबड़तोड़ फायरिंग हुई। उसके बाद एक माओइस्ट मेल व्यक्ति हुंगा करके जो मिलिशिया कमांडर है, छत्तीसगढ़ शासन से एक लाख का इनाम है, एसपी दंतेवाड़ा द्वारा दस हज़ार का इनाम घोषित किया गया था और उसकी डेड बॉडी रिकवर की हमने। दो तीन नक्सलियों को बगल से भागते हुए घायल अवस्था में देखा गया है। आ, हो सकता है वो भी आने वाले समय में मृत हो जाए।
उन्होंने बताया कि मुठभेड़ के बाद जवानों ने घटनास्थल से 8 एमएम की पिस्टल, एक देशी भरमार बंदूक, दो किलो वजनी आईडी बम और माओवादी सामग्री बरामद की है। केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी की स्थिति में सुधार होने तक रेमडेसिविर इंजेक्शन और इसे बनाने में काम आने वाले औषधीय तत्वों के निर्यात पर पाबंदी लगा दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि भारत में कोविड महामारी के मामलों में अचानक तेजी आई है और कोरोना मरीजों के इलाज में काम आने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन की मांग भी बढ़ गई है। मंत्रालय ने कहा है कि रेमडेसिविर के सभी घरेलू निर्माताओं को सलाह दी गई है कि वे अपनी वेबसाइट पर इस दवा के भंडारण और वितरकों का ब्यौरा दें ताकि इसे आसानी से प्राप्त किया जा सके। मंत्रालय ने रेमडेसिविर की जमाखोरी और कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई करने को कहा है। दर्शकों, कोरोना से बचाव के लिए मास्क, सैनिटाइजर के साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करें। कोरोना को हराना है, मास्क जरूर लगाना है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुआ। नमस्कार।